अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज की वीडियो में आप लोगों को पार्लर वाली सीक्रेट बेस के बारे में बताऊंगी कि उससे फ्लॉलेस बेस कैसे बनाते हैं, वो पाउडर कौन सा सीक्रेट पाउडर है जो पार्लर्स में यूज़ किया जाता है, उसकी एप्लीकेशन आप लोगों को बताऊंगी। इसके साथ साथ उसके सिक्स शेड्स आपके साथ शेयर करूंगी और सातवां आठवां शेड आपने उससे कैसे क्रिएट करना है ये भी बताऊंगी और उसका waterproof होने का पक्का सबूत भी आप लोगों को दूंगी। इसके साथ साथ एक गुड न्यूज़ है कि अगर आप लोग सर्टिफिकेट्स में इंटरेस्टेड हैं तो ये गुड न्यूज़ अभी मैं आगे जाके आपको बताती हूँ। इसके अलावा जी mousse बेसिस को कैसे यूज़ करना है, इससे न्यू शेड कैसे क्रिएट करना है, ये सब कुछ आज की वीडियो में आप लोगों को पता चलेगा। तो जनाब जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें। तो चलें जनाब अपनी धमाकेदार क्लास स्टार्ट करते हैं। आज जिस बेस की बात मैं करूंगी ये है जी एम्फी कंपनी की बेस। ये पैकिंग कुछ इस तरह से है। इस बेस का रिव्यू मैं आप लोगों के साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, मेरी फेवरेट बेस है। अच्छा, अगर इनकी क्वालिटी की बात की जाए तो ज़बरदस्त क्वालिटी है इनकी। mousse बेस की मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ क्योंकि ये mousse बेस पक्की किस्म की ना waterproof है, विदाउट पाउडर भी ये बहुत अच्छी waterproof है। ये भी मैंने आप लोगों को पैकिंग दिखा दी है। ये जी इसमें एट शेड्स हैं जिसमें इनके फाइव शेड्स जो हैं वो स्किन के अकॉर्डिंग है। इसके अलावा जी एक इनका कंसीलर है ऑरेंज कलर में। और एक मज़े की बात बताऊं, इस ऑरेंज कलर के साथ आप बहुत सारे बेस के शेड्स बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं ये आगे आपको वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो स्किप ना कीजिएगा। ये टू शेड्स जो हैं इनके पिंक हैं, ये टू शेड्स जो हैं इनके येलो टोन में है। अच्छा जी, पिंक शेड में भी इनका एक लाइट डार्क है और येलो में भी लाइट डार्क है। और अभी जो मैंने आपको दिखाया था वो इनकी ब्राइडल बेस है जो डार्केस्ट इनकी बेस है। ये जो पाउडर बेस की बात की जाए तो पाउडर बेस की पैकिंग कुछ इस तरह से है। ये बहुत ही सेफ कंटेनर है। अच्छा जी, इसमें टू शेड्स हैं, एक लाइट है और एक डार्क है। स्किन वाला जो है वो थोड़ा सा डार्क है और लाइट वाले का नंबर है जी एफ वन, एक है जी स्किन और एक है जी एफ वन। ये टू शेड्स हैं और प्रोफेशनली आप लोगों के पास होने बहुत ज़रूरी हैं। अच्छा, अगर आप लोग नंबर की बात करें तो ये सर इमरान के नंबर जो हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, आप इन्हें ऑर्डर दे सकते हैं। ये पूरी एट बेसिस का सेट है जी इनका। इनमें से आगे जाके मैं डिस्क्राइब करूँगी, जो शेड आप लोगों को समझ आए वो आप लें। जनाब आगे बढ़ने से पहले हम प्राइस की बात करने, वन बेस आपको मिलेगी थाउजेंड रुपीज़ में, टू बेसिस मिलेंगी तीन हंड्रेड में, यानी टू हंड्रेड का डिस्काउंट। फोर बेसिस मिलेंगी थर्टी फाइव हंड्रेड में, सिक्स बेसिस मिलेंगी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में और एट बेसिस आप लोगों को मिलेंगी एट थाउजेंड की बजाय सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में। तो जहां पूरा सेट खरीदने में फ़ायदा है उसके साथ डबल फ़ायदा आप लोग कैसे ले सकते हैं वो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि ये है इनका सर्टिफिकेट जो कि वन टू फाइव डेज़ की क्लासेस ऑर्गेनाइज की जाती हैं मेकअप की, उसमें दिया जाता है। तो ये अगर आप पूरा सेट खरीदते हैं इनकी बेस का तो ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा और आपको इसका कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा। अगर आपके पार्लर्स हैं या आप सीख रहे हैं, न्यू सीखने वाले हैं और आपने फर्दर बनाने हैं तो आपके बहुत काम आने वाला है। amficosmetics से ये आप ले सकते हैं। तो जनाब अब बात कर लेते हैं इसके स्वॉचेस की, और आप लोगों को पहले मैं इसके स्वॉचेस दिखाऊंगी, फिर मैं आप लोगों को इसको फेस पे अप्लाई करके दिखाऊंगी। अच्छा जी, यहाँ पे जो इनकी सबसे लाइटेस्ट बेस है वो है जी आइवरी। ये जो मैंने अभी अप्लाई की है आइवरी की है। अच्छा, यहाँ पे हमें मार्जिन मिल रहा है कि हमारे पास पाउडर जो है वो टू शेड्स में है। अगर हमने इसको थोड़ा सा डार्क करना है तो हम इसके साथ स्किन वाली स्किन वाला पाउडर यूज़ करेंगे और अगर हमने लाइट करना है तो हम लाइट वाला पाउडर यूज़ कर सकते हैं। बहुत फेयर लोगों के लिए लाइट पाउडर यूज़ करने। नेक्स्ट जो शेड आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ, ये है जी फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव इनका बेस्ट एवर शेड है, मेरा फेवरेट शेड है, बहुत ही ज़बरदस्त। एक मुझे इनकी ब्राइडल बेस बड़ी पसंद है और एक मुझे ये शेड बहुत पसंद आया जो मेरी स्किन टोन के साथ बहुत बेस्ट जा रहा है। एक शेड बहुत अच्छा है, टिंट बहुत अच्छा है इसका, और इसको 45 वाले और 38 वाले इजीली यूज़ कर सकते हैं। 45 वाले इसके लिए इसके ऊपर लाइट पाउडर यूज़ करेंगे और 38 वाले जो हैं वो इसके ऊपर स्किन पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और अगर लाइट भी कर लेंगे तो उनको सूट कर जाएगा। ये दो ऑप्शंस बहुत ज़बरदस्त हैं। और जो हम बहुत ऊंचे ऊंचे और बड़े ब्रांड्स में जाके बेसिस पसंद कर रहे होते हैं, उन बेसिस में ये आमंड शेड होता है जो मैंने 45 एम्फी का पकड़ा हुआ है। इसके साथ आप दोनों पाउडर को यूज़ करके लाइट और डार्क बेस बना सकते हैं। और का 45 शेड जो है मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है क्योंकि मेरी स्किन पे सूट भी करता है और 45 पे भी जाता है, तो ये लेना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी, अब नेक्स्ट शेड की हम बात करें तो नेक्स्ट है जी टू डब्ल्यू। अब इनके टू मैंने आप लोगों को येलो टोन दिखा दी है, टू आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ जी पिंक टोन। येलो टोन में भी एक लाइट और डार्क है, पिंक में भी एक लाइट और डार्क है। ये जो मैंने अभी पकड़ा हुआ है ये है जी टू डब्ल्यू। अब मैं इसका स्वाच अगर आपको चेक करवाऊँ तो ये बहुत ज़्यादा पिंक नहीं है, लेकिन इसमें पिंक टिंट मौजूद है। लेकिन जब आप पाउडर बेस लगाएंगे ना तो ये उसको बैलेंस करेगा, बहुत ज़्यादा पिंक पिंक बेस नहीं बनेगी। जो लोग थोड़ी सी पिंक बेस पसंद करते हैं, पिंक टिंट पसंद है, वो यूज़ कर सकते हैं। लाइट बेस बनाने के लिए लाइट पाउडर, डार्क बेस बनाने के लिए डार्क पाउडर। अच्छा, जो ये शेड आपको मैंने दिखाया था पहले वाला, वो था जी आइवरी और 45 वाले लोगों के लिए, और ये जो 38 शेड है ना, ये इनका डार्क पिंक शेड है, ये यूज़ कर सकते हैं जी 38 वाले, 36 वाले, इवन आप इनको डार्क शेड्स पे भी यूज़ कर सकते हैं। वो देखें जी लाइट पिंक था, ये है जी थोड़ा सा डार्क पिंक। अच्छा जी, अगर ये 36 वालों पे यूज़ करेंगे तो इसके ऊपर आपने इनका स्किन पाउडर लगाना है, और अगर आप इसको 38 के लिए यूज़ करेंगे तो आप इसके ऊपर लाइट पाउडर लगा सकते हैं। तो ये था जी इनका डार्क शेड, और जिसको आप दोनों पाउडर के साथ यूज़ कर सकते हैं। दो पिंक शेड्स हैं और दो ही येलो शेड हैं। येलो शेड मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है। और ये आ गया जी इनका वो शेड जो मैं आप लोगों के साथ पहले भी रिव्यू कर चुकी हुई हूँ एक वीडियो, वो वीडियो अगर आप लोग देखना चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये है जी इनकी ब्राइडल बेस, इसका नेम इन्होंने ब्राइडल बेस रखा हुआ है। एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा डार्क स्किन टोन के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन ये मुझे पसंद इसलिए है कि ये कंसीलर बहुत ज़बरदस्त है। ठीक है, ये डार्क सर्कल्स को बहुत अच्छा कंसील करता है, और ये थर्टी एट वाले इसको एज अ कंसीलर आराम से परचेज कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। अच्छा जी, चाइनीज़ वाले लोगों पे दोनों पाउडर को यूज़ करते हुए आप बेस बना सकते हैं। ये अब जी इनका ऑरेंज कंसीलर है। ये कंसीलर उस वक्त काम आएगा जब बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हों, बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हों, ब्लड प्रेशर के निशान हों, ये कंसीलर उस वक्त यूज़ होता है। अगर आपने एक बेस्ट कंसीलर लेना है तो आप इनकी ब्राइडल बेस ले सकते हैं। और अगर आपके पास कोई ऐसे लोग आते हैं जिनकी स्किन टोन बहुत डार्क है और उनके डार्क स्पॉट्स भी हैं, डार्क सर्कल बहुत ज़्यादा हैं, तो आप ये वाला ऑरेंज कंसीलर परचेज कर सकते हैं। और फुल सेट में तो ये आपको मिलेगा ही।
यहाँ पे मैं आपको न्यू शेड क्रिएट करके दिखा रही हूँ कि मैंने थोड़ा सा लिया जी इनका ऑरेंज पिगमेंट, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ इनकी ये ब्राइडल बेस और अच्छे तरीके से मिक्सिंग करनी है, ठीक है ना। यहाँ पे अब आप देखें कि बहुत खूबसूरत सा न्यू शेड बनता जा रहा है। यहाँ पे आपने ना थोड़ा सा अपना जहन लड़ाना होता है कि यहाँ पे अब मैं हम अगर लाइटर शेड इसमें ऐड करेंगे तो ये बहुत ही प्यारा सा थर्टी सिक्स शेड जो है हम खुद अपना बना लेंगे। अच्छा, जितनी सिक्स बेसिस इनके यहाँ पे रखी हुई हैं, ये जो शेड मैंने बनाया है इनमें से ये कोई शेड नहीं है, ठीक है ना। तो ये मैं अभी आपको अप्लाई करके भी दिखाती हूँ। मैंने इसमें लास्ट में थोड़ा सा आइवरी ऐड किया और मैंने इनका ब्राइडल ऐड किया है और जी ऑरेंज पिगमेंट। तो ये थर्टी सिक्स बेस अगर आप लेना चाहें, ये वाला पिगमेंट चाहिए आपको, तो आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह और भी जो इनके शेड्स हैं उनके साथ बहुत सारे शेड्स जो हैं वो आपस में खुद बना सकते हैं। तो सेवन्थ शेड मैंने आप लोगों को बना के भी दिखा दिया। देखें खूबसूरत कितना लग रहा है, कितना ज़बरदस्त टिंट बना है। और मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ तो ये बहुत अच्छा स्किन में ब्लेंड हो रहा है। इनकी मूज बेसिस की बात ये है, क्वालिटी ये है कि आप इनको बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर सकते हैं। विदाउट वाटर आपने इनको यूज़ करना है, सिर्फ पाउडर को हम वाटर के साथ यूज़ करेंगे। तो ये देखें जी ब्लेंड होके कितना खूबसूरत लग रहा है। तो ये जी सेवन शेड मैंने आप लोगों को दे दिए, पहले तो सिक्स थे ना जो इनके आप परचेज़ करेंगे, और ये दो शेड हैं जी इनके एफ वन और स्किन पाउडर में, जो कि आप पूरे सेट के साथ ले सकते हैं और सेपरेट भी परचेज़ कर सकते हैं। तो जनाब ये सेवन शेड है और ये जो सेवन्थ वन है ना, ये मैंने खुद आप लोगों को बना के दिखाया है। फेस पे अप्लाई करने से पहले मैं आप लोगों को इसका waterproof होने का प्रूफ दे दूं। यहाँ पे मैंने पाउडर बिल्कुल नहीं लगाया। इनकी mousse बेस की क्वालिटी ये है कि ये खुद बहुत ज़बरदस्त waterproof है। ऑयली स्किन वाले इसको आंखें बंद करके यूज़ कर सकते हैं। तमाम स्किन टाइप पे ये सूट करेगी। ये जी हाथ पे मैंने सोप ली है, सोप से भी ये रिमूव नहीं हो रही, यानी अगर आप रोते भी हैं या आपको स्वेटिंग भी बहुत ज़्यादा होती है तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं करेगी। आप इसको जो है वो क्लिनजर के साथ या मेकअप रिमूवर के साथ रिमूव कर सकते हैं। अब आ जाती है जी फेस एप्लीकेशन की। मॉडल का बिफोर फेस आप लोग देख लें। उसके बाद जी अब मैं आप लोगों को गाइड करती हूँ कि मॉडल के फेस पे कौन सी बेस सूट करेगी। यहाँ पे मैंने अपनी मॉडल के फेस पे यूज़ करनी है जी दो शेड्स आप लोगों को दिखा रही हूँ। अगर पिंक बेस बनाना चाहें तो थर्टी एट यूज़ करेंगे, और अगर आपने पिंक बेस नहीं बनानी और आपको येलो बेस ही पसंद है तो आप यूज़ करेंगे जी इनकी 45। 38 जो है वो डार्क शेड है और जो 45 है वो भी इनकी बेसिस में, एम्फी की बेसिस में डार्क शेड है, ठीक है। दोनों मैंने आप लोगों को पहले डिस्क्राइब कर दिया। अब यहाँ पे दो कंसीलर हैं, एक है जी ऑरेंज और एक है जी ब्राइडल बेस। अब जो ऑरेंज कंसीलर है वो मैं यहाँ यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि मॉडल के बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स नहीं हैं और ना ही बहुत ज़्यादा डार्क स्किन टोन है। तो ये ब्राइडल बेस जो है ना ये बेस्ट रहेगी कंसीलिंग के लिए। ऑरेंज वाली जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स पे या डार्क कलर के लोगों पे यूज़ होगी। तो जी मैं अब कर रही हूँ ब्राइडल बेस के साथ मॉडल की कंसीलिंग। डार्क सर्कल्स बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत माइनर से हैं तो हमें कंसील करना पड़ता है। जहाँ जहाँ थोड़े बहुत डार्क स्पॉट्स हैं वहाँ वहाँ मैं कंसीलिंग करूँगी। और आप ब्राइडल बेस की क्वालिटी देखें कि कितना अच्छा हाइड करके स्किन के साथ मर्ज हो रही है। अच्छा, जब आप इसको यूज़ करेंगे ना इनकी mousse बेस को, तो आपको खुद इनकी क्वालिटी की समझ आएगी कि ये बेसिस उतनी ज़्यादा आपको ब्लेंड नहीं करनी पड़ती जितनी आप लोगों को बाकी करनी पड़ती हैं। अच्छा, waterproof, ये पक्की वाली waterproof है, तो आप इसको बारह घंटे इजीली चला सकते हैं और आपको खुद ही इसको रिमूव करना पड़ेगा, ये खुद नहीं उतरती है, ठीक है ना? तो लिप्स के पास, नोज़ के पास मैंने अप्लाई कर लिया बहुत अच्छे तरीके से कंसीलर और अब मैं 45 बेस अप्लाई कर रही हूँ। 45 मेरा फेवरेट शेड 38 स्किन वालों के लिए गुड शेड 45 स्किन वालों के लिए गुड शेड लेकिन इसके साथ फिर 45 वाले पाउडर जो है वो लाइट वाला यूज़ करेंगे। लेकिन मैं मॉडल के साथ जो पाउडर यूज़ करूँगी वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो कुछ टिप्स और ट्रिक्स होते हैं बेसिस के जो आप लोगों को फॉलो करके बेस को अपना जो है ना अच्छा बनाना पड़ता है। मेरा स्पंज जो है वो बिल्कुल भी वेट नहीं है, ड्राई स्पंज के साथ मैं अप्लाई कर रही हूँ। इवन अगर आप फिंगर के साथ भी एप्लीकेशन करेंगे ना तो फिंगर के साथ भी एप्लीकेशन बहुत ज़बरदस्त होगी। जैसे जैसे आप लगाते जाएंगे वैसे वैसे ये जो है स्किन में अब्जॉर्ब होती जाएगी। अच्छा, एक और क्वालिटी मैं आप लोगों को बताती जाऊँ कि ये बिल्कुल भी ऑक्सीडाइज नहीं होगी। तो जो एग्जैक्ट शेड मैंने आप लोगों को बताए हैं आप वही अपनी स्किन के लिए परचेज़ कर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया है दो लाइट और डार्क शेड, लाइट और डार्क पाउडर भी बताया है। अब यहाँ पे जी मॉडल की स्किन पे मैंने बेस की एप्लीकेशन कर लिया है। इसकी स्किन पे मैं यूज़ करूँगी जी स्किन कलर में पाउडर और मैंने हाफ टी स्पून यहाँ पे पाउडर लेना है, ठीक है। एक फेस की और नेक की क्वांटिटी जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ वो है जी हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून लेके आपने इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी पेस्ट बनानी है। एकदम से आपने वाटर इसमें ऐड नहीं करना, आप एक एक दो दो कतरे करके इसमें डालें और मिक्सिंग करते जाएं। बहुत ज़्यादा थिक भी पेस्ट नहीं करनी और बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं करनी है। ये देखें जी ब्लेंड होके कितनी खूबसूरत लुक दे रहा है ये पाउडर। अच्छा, इसमें शाइनर भी मौजूद है। अगर आप ये सोचें कि अभी शाइन वाली बेस कैसे बनेगी तो शाइनर इसमें इंक्लूड है। आप यकीन करें कि जो बेस बनाने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, हमें सिर्फ इन दो चीज़ों के साथ ही हमारी बेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। शाइनर भी इसमें इंक्लूड है, इसमें पाउडर शाउडर यानी आपने ना कोई लूज़ पाउडर लगाना है, ना कोई फेस पाउडर लगाना है, ना ही आपने कोई पैन केक लगाना है, ये सब कुछ है, ठीक है। हमने पहले mousse बेस अप्लाई की, अब हम अप्लाई कर रहे हैं जी अपनी मिनरल बेस जो कि पाउडर फॉर्म में आपको मिलेगी और इनका जो मैंने शेड लिया है वो है जी स्किन। और मैं पूरे फेस पे जैसे पेंट करते हैं उस तरीके से आपने ये अप्लाई कर देनी है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखनी इसकी कंसिस्टेंसी। और एक बात कि इसको आपने अप्लाई ब्रश के साथ ही करना है, स्पंज के साथ नहीं करना। स्पंज के साथ अप्लाई करेंगे तो ये फिर फटी फटी सी लुक देगी और स्पंज जो है वो बहुत ज़्यादा बेस जो है अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेता है। अच्छा जी, हमने नेक पे भी लगा लेनी है, फेस पे भी लगा लेनी है। अभी आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन यकीन करें जब ब्लेंड करके आप लोगों को दिखाऊंगी ना तो वो बिल्कुल स्किन के साथ मैच होती भी लगेगी और बहुत ज़्यादा नहीं लगेगी। अच्छा जी, यहाँ पे मैं आप लोगों को गाइड करती चलूँ कि ब्लेंडिंग हमने फ़ौरन स्टार्ट कर देनी है, यानी आपने ब्रश से अप्लाई किया तो जो हल्की हल्की सी वेट होता है ना जब ये मिनरल बेस, हमने तब ही इसकी ब्लेंडिंग स्टार्ट कर देनी है और टैप टैप करके हमने ब्लेंडिंग करनी है, ठीक है। mousse बेस और इसका जो कम्बिनेशन है बहुत ज़बरदस्त है मिनरल बेस का। जैसे जैसे आप ब्लेंड करते जाएंगे दोनों आपस में मर्ज होती जाएंगी और स्किन के साथ बहुत अच्छी मैच होके फ्लॉलेस लुक देंगी, कहीं पे कोई क्रैक नहीं आएगा। और आपने इसकी स्किन की प्रेपरेशन के लिए मैंने ना सिर्फ मॉइस्चराइज़र लगाया, कोई प्राइमर नहीं लगाया, कोई सीरम नहीं लगाया, सिर्फ मॉइस्चराइज किया स्किन को, then blending कर दी। अब बेस देखें कितनी फ्लॉलेस लुक दे रही है, कंप्लीट बेस हमारी जो है वो इसके साथ बन गई।
यहाँ पे मैं आपको अभी बेस का टेक्सचर दिखा रही हूँ, फिर मैंने पूरा मेकअप किया, उसके बाद भी आप स्किन पे देखें कि बेस कितनी खूबसूरत लग रही है। आप यकीन करें कि ऐसा लग रहा है जैसे मॉडल का ये एक्चुअल फेस है और कोई ऐसा जैसे केकी बेस लुक देती है, इस तरह से कोई लुक इसने नहीं दी। हर तरफ से आप देखें कि ब्लेंडेड और एक जैसी बेस है और कहीं पे कोई क्रैक नहीं है। तो जनाब अगर आप ये लेना चाहें तो मैं इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, नंबर मैंने मेंशन कर दिया मैं वीडियो के स्टार्ट में ही, तो आप ज़रूर ऑर्डर कीजिएगा। मेरी रिकमेंडेशन पे तमाम स्किन टाइप और तमाम स्किन टोन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ मैंने चाइनीज़ की बात नहीं की, तो चाइनीज़ वाले जो हैं वो इनकी ब्राइडल बेस यूज़ करेंगे। तो ये मेकअप की वीडियो कल आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, लेकिन देखें मेकअप भी हो गया पूरा, बेस बहुत कमाल लग रही है। उम्मीद करती हूँ कि क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।